Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 27। तो ध्यान दीजिएगा, कह रहा है कि find the find the length of 13.2 KG of copper wire. तो एक कॉपर वायर है जिसका वेट दे दिया है 13.2 केजी और इस वायर का diameter दे दिया है 4 एम एम। व्हेन, अब यहाँ पर दे दिया है कुछ, यहाँ पर दिया है कि when 1 cubic centimetre of copper weighs 8.4 gram. जब 1 cubic centimetre of copper का जो वेट है वो है 8.4 ग्राम, तो बताइए कि 13.2 केजी का जब वायर लेंगे तो उसका diameter कितना होगा। <laughs> काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो यहाँ पर पहले कुछ लिख लेंगे जो दिया हुआ है सॉल्यूशन। तो दिया हुआ है weight of weight of the copper wire, weight of the copper wire is equal to कितना दिया हुआ है यहाँ पर 13.2 केजी। तो पहले हम इसको ग्राम में बदल लेंगे क्योंकि यहाँ पर ग्राम में दिया हुआ है। 1 सेंटीमीटर क्यूब का जो वेट दिया हुआ है वो ग्राम में दिया हुआ है, इसलिए इसको ग्राम में कन्वर्ट करेंगे। इसको ग्राम में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे, मीन्स 13.2 में मल्टीप्लाई कर देंगे 1000 से, तो मिल जाएगा आपको 13 और 2, और डेसिमल एक जीरो से ख़त्म हो जाएगा और दो जीरो बढ़ जाएंगे इसमें, मीन्स thirteen hundred, thirteen thousand two hundred क्या हो जाएगा ग्राम, इतना ग्राम हो गया। अब क्या दिया हुआ है, देखिए अब जो गिवन है ना उसी से सब कुछ निकालना है आपको। तो पहले हमें निकालना पड़ेगा इसका वॉल्यूम। यदि हम इसका टोटल वॉल्यूम निकाल लें कि 13.2 केजी का टोटल वॉल्यूम कितना होगा, तब हम जो है वॉल्यूम हमें जब पता रहेगा तो हम diameter दिया ही हुआ है, diameter दिया हुआ है वायर का, हम जो है निकाल सकते हैं उसका लेंथ, मतलब लेंथ मतलब कि हाइट उस वायर का। तो हम पहले क्या करेंगे, वॉल्यूम फाइंड करेंगे। और वॉल्यूम फाइंड करने के लिए यहाँ पर एक कंडीशन दिया हुआ है कि 1 क्यूबिक सेंटीमीटर का जो वेट है वो 8.4 ग्राम है। मीन्स इसको लिख सकते हैं सिंस ये गिवन है, since volume of volume of 1 centimetre cube of copper copper of copper is equal to, sorry volume of, हमने यहाँ थोड़ा सा मिस्टेक कर दिया, volume of 8.4 gram, volume of 8.4 gram of copper, मतलब कि 8.4 ग्राम कॉपर लेंगे तो कितना वॉल्यूम होगा, ये दिया हुआ है 1 सेंटीमीटर क्यूब, 1 सेंटीमीटर क्यूब। यहाँ पर लगाएंगे हम यूनिटरी मेथड। यदि 8.4 ग्राम का पता हो गया कि कितना वॉल्यूम है तो 1 ग्राम का निकाल सकते हैं आप। यदि 1 ग्राम का पता हो जाएगा तो आप निकाल सकते हैं 13,200 ग्राम का। यहाँ पर हम लगाएंगे यूनिटरी मेथड, तो यहाँ पर कर देंगे आप volume of 1 gram of copper, ये हो जाएगा one upon eight point four क्या सेंटीमीटर क्यूब, राइट। तो it implies volume of thirteen thousand two hundred, two hundred gram of copper is equal to हो जाएगा one upon eight point four जो है उसमें मल्टीप्लाई कर देंगे थर्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड से, यहाँ पर जो आएगा वो आएगा इतना सेंटीमीटर क्यूब वॉल्यूम आ जाएगा। तो यहाँ पर सॉल्व करेंगे कैसे, तो यहाँ पर एक जीरो और बढ़ा लेंगे तो ये मिल जाएगा आपको वन थ्री टू, दो जीरो पहले से था, एक जीरो और बढ़ा लीजिए तो यहाँ पर डेसिमल हट जाएगा और ये हो जाएगा एट्टी फोर, मतलब कि न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में टेन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ऐसा हो गया। अब यहाँ पर सॉल्व करते हैं तो फोर से कैंसिल करते हैं, फोर टू जा एट, फोर वन जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, वन बचा कैरी ओवर ट्वेल्व हो गया, फिर से फोर थ्री जा ट्वेल्व और थ्री जीरोज। अब यहाँ पे थ्री से कटेगा, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और ये थ्री से कटेगा तो मिलेगा आपको थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, डी ट्रिपल जीरो, मतलब मिल जाएगा। अब यहाँ पे कट नहीं पाएगा तो मिल जाएगा eleven thousand upon seven centimetre cube. ये हमारा आ गया वॉल्यूम ऑफ, तो मतलब यहाँ पे लिख सकते हैं कि so volume of total copper wire, का टोटल कॉपर वायर, इसका वॉल्यूम मिल गया हमें eleven hundred, eleven sorry eleven thousand, eleven thousand upon seven centimetre cube. अब volume of total copper wire मतलब ये बताइए वॉल्यूम ऑफ कॉपर वायर क्या होता है, तो कॉपर वायर कैसा होता है, सिलेंड्रिकल होता है, है कि नहीं, मतलब सिलेंड्रिकल होता है, ये पतला पतला ऐसे करके जो है वायर ऐसा रहेगा तो ऐसे ही हुआ सिलेंड्रिकल होगा। तो सिलेंडर सिलेंड्रिकल है तो इसका जो वॉल्यूम निकालेंगे तो हमारा होता है फॉर्मूला इसका पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। तो पाई आर आर स्क्वायर एच बराबर हो जाएगा इलेवन थाउजेंड अपान सेवन। अब यहाँ पर रेडियस और हाइट जो है पुट करेंगे तो हाइट ऑफ द वायर मतलब क्या हो गया, लेंथ ऑफ द वायर। तो लेंथ यहाँ पूछा है, find the length, length of the copper wire पूछा है। तो हम यहाँ पर सपोज कर लेंगे कि let the length of the wire be H, या जो एच है ना वही तो लेंथ ऑफ द वायर है, तो ये एच निकालना हमें। तो पाई की वैल्यू हो जाएगी twenty two by seven multiplied by R square, R square value निकालेंगे, diameter दिया हुआ है फोर, फोर एम एम, तो यहाँ पर हम निकाल लेते हैं, सिंस diameter दिया हुआ है four M M of the wire, तो आर हो जाएगा कितना टू एम एम। तो आर की वैल्यू जो है हम सेंटीमीटर में निकाल लेंगे इसको रेडियस, तो टू एम एम का मतलब हो गया टू अपान टेन सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये हो गया सेंटीमीटर में।
अब यहाँ पर हम लिख लेंगे आर की value two upon ten centimetre का स्क्वायर इंटू हमें निकालना है हाइट, यही एच निकालना हमें है, और यहाँ पर हो जाएगा, सॉरी यहाँ पर हो जाएगा eleven hundred, eleven thousand, sorry eleven thousand upon seven. अब हमें एच बराबर निकालना है। देखिए जो भी यहाँ पर, अब यहाँ पर थोड़ा एक बार स्क्वायर कर लेते हैं, तो twenty two by seven into ये हो जाएगा फोर अपान ये हो जाएगा hundred into H equal to eleven hundred one seven. देखिए मैंने आपको बताया था कि जब यहाँ पर सब दोनों तरफ लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में केवल मल्टीप्लाई और डिवाइड किया गया हो, प्लस और माइनस का साइन ना हो, तो आप आराम से न्यूमरेटर में न्यूमरेटर से कटा सकते हैं और डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर में कैंसिल आउट कर सकते हैं। तो देखिए सेवन वन जा सेवन, सेवन वन जा सेवन, कैंसिल आउट हो गया यहाँ नीचे नीचे। अब यहाँ ऊपर कटेगा तो इलेवन वन जा इलेवन, तो ये हो जाएगा वन थाउजेंड और ये इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, ठीक है, और टू वन जा टू और ये हो जाएगा टू फाइव जा टेन, टू फाइव जा टेन हो गया तो फाइव हंड्रेड हो गया। अब यहाँ से फोर वन जा फोर और ये फोर से कटेगा फोर वन जा फोर और एक बचा दस और फाइव टू फोर टू जा एट एंड टू बचा ट्वेंटी हो गया, फोर फाइव जा ट्वेंटी मीन्स वन ट्वेंटी फाइव। मतलब कि यहाँ पर सब कुछ कट चुका है और यहाँ हंड्रेड बस बचा हुआ है। मीन्स यहाँ पर लिख सकते हैं हम लोग एच अपान हंड्रेड। देखिए ऊपर वन वन है, एच अपान हंड्रेड होगा इज इक्वल टू यहाँ बचा हुआ है केवल, केवल ये वन ट्वेंटी फाइव बचा हुआ है, वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर में आएगा। तो यहाँ पर इम्प्लाइज करके लिख लेंगे एच बराबर one two five double zero, multiply करेंगे यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई तो क्या हो जाएगा एच बराबर one, twelve thousand five hundred centimetre. तो हम लोगों ने निकाल लिया है लेंथ ऑफ द वायर, लिख देंगे so the length of the wire is 12,500 centimetre. इसी को मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं तो ये मिलेगा आपको one two five double zero upon hundred, hundred से डिवाइड कर देंगे, दो जीरो घंटे हो जाएगा, यहाँ पे मिल जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव मीटर। तो ये हो गया आपका आंसर, 125 मीटर होगा length of the wire. Thank you so much for watching, bye. लेकिन, लेकिन सॉरी सॉरी अभी बाय नहीं है, यहाँ पर मैं एक बात बताना भूल रहा था कि यहाँ पर तो मैंने लगा दिया यूनिटरी मेथड से और यूनिटरी मेथड से हमने वॉल्यूम निकाल लिया है, लेकिन एक फार्मूला भी होता है वॉल्यूम निकालने का, और आप जानते होंगे डेंसिटी, ठीक है ना, डेंसिटी बराबर होता है, आप पढ़े होंगे डेंसिटी बराबर होता है मास, या बोल सकते हैं मास को ही वेट, मास अपान वॉल्यूम होता है, ठीक है, वेट अपान वॉल्यूम, आप इसको मास को बोल सकते हैं weight, mass is totally equal to weight, ठीक है, uh, कहाँ लिखे हैं, ओके, इसको मतलब आर बोल सकते हैं वेट, ठीक है, ये वेट ऊपर रहेगा अपान वॉल्यूम, इतना फॉर्मूला आप जानते हैं। और डेंसिटी मतलब होता है यहाँ पर डेंसिटी दी हुई है, ठीक है, वेट पर मीटर क्यूब, ठीक है, तो 8.4 दिया हुआ है पर सेंटीमीटर क्यूब का, मतलब कि यहाँ पर डेंसिटी दी हुई है एक्चुअली 8.4 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब ये दिया हुआ है, ये आपकी डेंसिटी दी हुई है। तो डेंसिटी यदि दी हुई है 8.4, ठीक है, और मास आपको दिया हुआ है, मास आपका दिया हुआ है 13.2 के जी और ये ग्राम में दिया हुआ है, डेंसिटी ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, इतना अपन वॉल्यूम, तो वी निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, वी को आप इधर करिए और इसको डिवाइड कर दीजिए इधर, है कि नहीं। तो वही काम तो यहाँ भी किए हम, इस पूरे में क्या किए हैं, इससे डिवाइड किए हैं। तो मतलब कि आप या तो ये फॉर्मूला लगा सकते हैं या फिर आप यूनिटी मेथड का कंसेप्ट लगा करके ऐसे कर सकते हैं। तो यूनिटी मेथड मैंने इसलिए बताया क्योंकि ये थोड़ा सा समझने वाला है और आप समझ सकते हैं इसमें कैसे किया गया, और यही मुझे सिंपल लगता है। ओके, तो thank you so much, bye.